नमस्कार दोस्तों, आज का टॉपिक ऑफ डिस्कशन बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने बोल्ड में आपको लिख भी रखा है। इसमें दो एडिटोरियल मैंने डिस्कस किए हैं, एक हिंदू से और एक Indian Express से। दोनों आर्टिकल काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, दोनों Prelims के पॉइंट ऑफ व्यू से और ख़ास तौर से मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से भी। तो पहला आर्टिकल जो है वो मराठा रिजर्वेशन के बारे में है, जिसका अभी अभी सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर आया था कुछ दिनों पहले और उसने मराठा रिजर्वेशन को खारिज कर दिया था। दूसरा जो आर्टिकल है वो बात करता है लेजिस्लेटिव काउंसिल्स के बारे में कि क्या हिस्ट्री है लेजिस्लेटिव काउंसिल की, बंगाल लेजिस्लेटिव काउंसिल क्यों चाहता है, किन किन स्टेट्स में लेजिस्लेटिव काउंसिल्स हैं और सेंटर का इसमें क्या रोल होगा। ये सारी चीज़ हम देखेंगे इन दो आर्टिकल्स में। तो प्लीज़ आप इन दो आर्टिकल्स को बिल्कुल भी मिस मत करिएगा। उसके बाद जो और न्यूज़ है वो है India six UNESCO sites added in tentative list. तो हम ये जानेंगे कि ये कौन सी सिक्स यूनेस्को साइट्स हैं और इंडिया के पास ऑलरेडी जो साइट्स हैं जो यूनेस्को में लिस्ट हो चुकी हैं उनके क्या-क्या नाम हैं। Prelims के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। उसके बाद हम जानेंगे फर्टिलाइज़र सब्सिडी, इंडिया में क्या फर्टिलाइज़र सब्सिडी की पॉलिसी है, कौन-कौन से फर्टिलाइज़र्स इंपॉर्टेंट है, क्या इसकी वजह से कोई दिक्कत हो रही है या सब कुछ अच्छा चल रहा है। उसके बाद हम जानेंगे temple control row in Tamil Nadu. कहा जाता है कि रिलीजन एक पर्सनल प्रैक्टिस है, तो क्या इसमें गवर्नमेंट का कंट्रोल लगाया जा सकता है। तो ये सारी चीज़ें हम कॉन्स्टिट्यूशनल पॉइंट ऑफ व्यू से भी हम यहाँ पर देखेंगे। उसके बाद कुछ छोटी न्यूज़ भी हैं, जैसे जो मैं अभी यहीं पर डिस्कस कर लेता हूँ। Covid nineteen survivors can take vaccine after three months. अगर आपको कोविड हो चुका है और आप ठीक हो चुके हैं तो तीन मंथ्स के बाद ही आपको वैक्सीनेशन लगेगा। ये गवर्नमेंट के फ्रेश ऑर्डर्स आए हैं। सेकेंड जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, स्मॉल न्यूज़, वो है finance ministry grants infrastructure status for convention centres. पहले मैं आपको बता देता हूँ what is convention centre. Convention centre जैसे थाईलैंड में है, उसमें क्या होता है कि डिफरेंट कंट्रीज़ के लोग और बड़े-बड़े कॉरपोरेट सेक्टर वाले इसमें सेमिनार्स कराते हैं। तो ये इंडिया में अभी भी एग्जिस्टिंग नहीं है, ये कॉन्सेप्ट अभी इंडिया में एग्जिस्टिंग नहीं है, थाईलैंड में काफ़ी फेमस है। तो finance ministry grants infrastructure status for these convention centres ताकि इनको आराम से लिक्विडिटी और मनी प्रोवाइड किया जा सके। तो एग्जाम में Prelims के में आपसे पूछा जा सकता है कि which of these have been granted infrastructure status, आप उसमें कन्वेंशन सेंटर लिख सकते हैं। थर्ड है हमारा centre to set up BBC like channel to push India view. इसका मतलब क्या है, अभी इंडिया का बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म हो रहा है हर जगह कि कश्मीर में उनकी क्या पॉलिसीज़ हैं, वैक्सीन को लेकर के क्या पॉलिसी है, और सेंटर का की दिक्कत ये है कि वो ग्लोबल सिनेरियो में अपनी बात को नहीं कह पाता। तो बीबीसी लाइक चैनल मतलब एक इंटरनेशनल चैनल बनाने की बात हो रही है, डीडी इंटरनेशनल, ताकि इंडिया अपनी बात लोगों तक वर्ल्ड में भी पहुंचा, पहुंचा सके।
उसके बाद जो लास्ट न्यूज़ है, China has put curbs on crypto currency. Crypto currency पे इंडिया ने तो कर्ब लगाया ही था, अब चाइना ने भी लगा दिया है। इसकी वजह से इसके 30% वैल्यूएशन में फॉल देखा जा रहा है। आइए स्टार्ट करते हैं मेन न्यूज़ के साथ, एडिटोरियल के साथ आज का आर्टिकल। शुरू करने से पहले एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपसे पूछना चाहता हूं, आप सभी लोग इसका क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा। The first legislative council started working in which of the provinces? ठीक है, हम हिस्ट्री तो देखेंगे लेजिस्लेटिव काउंसिल में, लेकिन आपको ये क्वेश्चन का आंसर अटेम्प्ट करना है कि इनमें से कौन से प्रोविंस में सबसे पहले लेजिस्लेटिव काउंसिल स्टार्टेड वर्किंग। ठीक है दोस्तों, आइए स्टार्ट करते हैं आज का lecture. आज का आर्टिकल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसमें बहुत सारी न्यूज़ थी। मैं आपको एक एक करके बताता हूँ कि इसमें क्या था। 3 points SC judgment in Maratha case. पहले तो आप ये जान लें कि 3 पॉइंट एससी जजमेंट क्या था। पहला इसने कहा था कि 50% का जो सीलिंग लिमिट है रिजर्वेशन में वो एज इट इज़ रहेगा, उसमें हम कोई चेंज नहीं करेंगे। दूसरा इन्होंने बोला था कि मराठास सोशली और इकोनॉमिकली बैकवर्ड क्लास नहीं है, ठीक है, तो इसका मतलब उनको रिजर्वेशन नहीं प्रोवाइड किया जा सकता। थर्ड था हमारा कि ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, आप ध्यान दीजिएगा, state government has no independent power to declare any caste और class as socially economic backward class without the permission of central government. तो कोई भी स्टेट गवर्नमेंट इंडिपेंडेंटली बिना सेंट्रल गवर्नमेंट से परमिशन लिए डिक्लेयर नहीं कर सकती किसी को भी एस ई बी सी। ठीक है दोस्तों, तो आज हम इस पे ही डिस्कस करेंगे। जो थर्ड पॉइंट है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये आर्टिकल इसके बारे में ही है। 50% रूल आया कहाँ से, पहले हम ये देख लेते हैं। 50% रूल कभी भी कॉन्स्टिट्यूशन में डिफाइन नहीं था, ठीक है। ये 1992 में इंदिरा साहनी जजमेंट हुआ था, इंदिरा साहनी जजमेंट, इसमें इस रूल को सुप्रीम कोर्ट ने निकाला था कि 50% से ज़्यादा रिजर्वेशन नहीं हो सकता। इसके पीछे का कारण क्या था, इन्होंने क्या आर्ग्यूमेंट दिया था वो देख लेते हैं। इन्होंने बोला था कि आर्टिकल नंबर 15(4 एंड 16(4 provides for reservation of communities, ठीक है, लेकिन ये एक एक्सेप्शन है, ये एक जनरल रूल नहीं है। 15(4 and 16(4 is an exception to general equality, ठीक है। तो अगर हम 50% से ऊपर हम करते हैं रिजर्वेशन तो क्या होगा, रिवर्स डिस्क्रिमिनेशन हो जाएगा, जो जनरल कैटेगरी के लोग हैं उनके साथ डिस्क्रिमिनेशन होने लग जाएगा, इसलिए 50% रूल वहां पर रखा गया था।
लेकिन क्या 15-4 और 16-4 एक्सेप्शंस हैं? नहीं, क्योंकि बाद में कोर्ट ने 1975 में ये भी माना था yes these are very important articles of Indian constitution. और ये आर्टिकल्स क्या बोलते हैं? ये रिजर्वेशन प्रोवाइड करते हैं वीकर सेक्शन ऑफ सोसाइटी को। तो सुप्रीम कोर्ट ने खुद भी माना था 1975 में कि ये आर्टिकल्स इंपॉर्टेंट हैं कॉन्स्टिट्यूशन के लिए और अपलिफ्टमेंट के लिए। लेकिन फिर उन्होंने 1992 में ये कहा कि yes it is an exception. ठीक है, 1992 जजमेंट तो मैंने आपको बता ही दिया है। पोस्ट 1992 क्या होता था कि 50% रिजर्वेशन तो हो गया, होता ही होता था। स्टेट की अलग लिस्ट बनती थी ओबीसीज की और सेंटर की अलग लिस्ट बनती थी। ठीक है, मैं थोड़ा सा बता देता हूँ इन दोनों में फ़र्क क्या होता है। अगर सेंटर की कोई लिस्ट, ओबीसी लिस्ट में कोई कैंडिडेट आता है तो उसको सेंट्रल जॉब्स में, जैसे IAS हो गया, आईपीएस हो गया, जो यूपीएससी कंडक्ट करा रहा है, उसमें रिजर्वेशन मिलेगा। लेकिन अगर कोई कास्ट स्टेट ओबीसी लिस्ट में है तो सिर्फ उसको उस स्टेट की जॉब्स में ही रिजर्वेशन मिलेगा, उसको सेंटर की जॉब्स में रिजर्वेशन नहीं मिलेगा। ठीक है दोस्तों, अब थोड़ा सा देखते हैं कि एस सी एस टी जो हमारे यहाँ एक रिजर्वेशन और है उसका क्या स्टेटस है। एस सी एस टी का स्टेटस ये है कि उसकी सिर्फ एक सेंटर लिस्ट होती है and only parliament is empowered, सिर्फ पार्लियामेंट ही इन पे इनको लिस्ट में डाल सकता है, स्टेट्स के पास ये पावर नहीं है इंडिविजुअल। तो इसी आर्ग्यूमेंट पे कोर्ट ने कहा कि अगर एस सी एस टी के लिए ऐसा है तो फिर ओबीसी के लिए भी यही चीज़ होना चाहिए। इसलिए उन्होंने स्टेट की ये पावर को डाइल्यूट कर दिया कि वो ओबीसी लिस्ट अपनी बना सकते हैं या उसको अमेंड कर सकते हैं। ठीक है, कोर्ट ने एक और आर्ग्यूमेंट दिया, उन्होंने कहा कि एक 102 अमेंडमेंट जो कि अभी-अभी आया है उसने national commission for backward classes बना दिया और उसको कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन दे दी। तो उसमें उसकी वजह से भी, क्योंकि अब एक national commission for backward classes एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, तो ये पूरा जिम्मा उसके पास ही होना चाहिए कि वो socially and economically backward classes को आइडेंटिफाई करे और डिक्लेयर करे। तो स्टेट्स के पास इसलिए ये पावर नहीं होनी चाहिए। ठीक है दोस्तों, लेकिन मैं आपको बता दूं कि एक सौ हंड्रेड टू अमेंडमेंट एक्ट को कोर्ट गलत इंटरप्रेट कर रहा है इस आर्टिकल के अकॉर्डिंग। ये आर्टिकल क्या कहता है कि जब एक सौ, अ, वन जीरो टू अमेंडमेंट आया था उस समय वहां पर सेंटर लिस्ट ऐसा एक वर्ड लिखा था। ठीक है, हालांकि वहां पर स्टेट लिस्ट वर्ड नहीं लिखा था, लेकिन सेंटर लिस्ट लिखे होने का मतलब यह है कि सेंटर लिस्ट एक अलग होगी और स्टेट लिस्ट अलग होगी, नहीं तो वो सिर्फ सिंपली लिस्ट लिखते, सेंटर क्यों लिखते? सेंटर का वर्ड का कोई मीनिंग ही नहीं बनता वहां पर।
दूसरी चीज, जब ये अमेंडमेंट आने वाला था तब स्टेट्स ने बहुत ज़्यादा शोर मचाया था कि शायद आप हमारी पावर को डाइल्यूट कर रहे हैं। तो उस समय जो वहाँ मिनिस्टर थे, concern minister of social empowerment थे, उन्होंने ये अश्योरेंस दिया था कि हमारा इंटेंट ऐसा बिल्कुल भी नहीं है और आपकी पावर आपके पास रहेगी, सेंटर की पावर सेंटर के पास रहेगी, कोई भी चेंज नहीं होने जा रहा। सिर्फ एक चेंज हो रहा है कि national commission for backward classes को हम कॉन्स्टिट्यूशनल एक पोजीशन दे रहे हैं। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर इंटेंट भी नहीं था ऐसा कि, अ, स्टेट लिस्ट को हम अबॉलिश कर दें। ठीक है दोस्तों, एक और आर्ग्यूमेंट है जो कोर्ट के इस जजमेंट के अगेंस्ट जाता है, वो है लिबरल इंटरप्रिटेशन। हम लोग हमेशा फेडरलिज्म की बात करते हैं और तो क्यों नहीं हम स्टेट को पावर देते हैं कि वो अपने लेवल पे बैकवर्ड क्लासेस को आइडेंटिफाई कर ले। ठीक है दोस्तों, तो ये पूरा आर्टिकल इस बारे में ही है, आप डिटेल में भी देख सकते हैं, ये सारे पॉइंट्स इसमें कवर किए गए हैं और काफ़ी चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं। आगे चलते हैं, दूसरा आर्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट जो है आज का है, Bengal wants upper house back. परसों मैंने न्यूज़ डिस्कस की थी कि बंगाल ने ये बोला है कि वो लेजिस्लेटिव काउंसिल को रिक्रिएट करेगा। 1969 में तक वेस्ट बंगाल में ये लेजिस्लेटिव काउंसिल होता था, लेकिन 1969 में इसे अबॉलिश कर दिया गया था। तो अब बंगाल वापस इस लेजिस्लेटिव काउंसिल को बनाना चाहता है। ठीक है दोस्तों, तो हम इसमें थोड़ी सी चीज़ें ये देख लेते हैं आर्टिकल्स में कि क्या है। ये पॉइंट्स मैंने नीचे लिख रखे हैं, आप देख सकते हैं। इस आर्टिकल को बिल्कुल मिस मत करिएगा, बिल्कुल स्किप मत करिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। स्टेट्स जिनके पास लेजिस्लेटिव काउंसिल हैं, ऐसे स्टेट सिर्फ छह हैं इंडिया में। कौन कौन से हैं? बिहार, यूपी, महाराष्ट्र, एपी, तेलंगाना और कर्नाटका। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि एग्जाम में पूछा जा सकता है कि which of these states have got the legislative council, और हो सकता है उसमें वो, अ, तमिलनाडु डाल दें, जो कि गलत आंसर होगा। ठीक है, तो these six states are having legislative council. Procedure for legislative council मैंने आपसे पुराने lecture में डिस्कस किया था, फिर से एक बार हल्का सा बता देता हूं। सबसे पहले स्टेट्स जो हैं अपने लेजिस्लेटिव असेंबली में स्पेशल मेजोरिटी से बिल को पास करते हैं। स्पेशल मेजोरिटी क्या होती है? Majority of the house, majority of the house and two third of the members present and voting. ठीक है, ये इसकी स्पेशल मेजोरिटी होती है। अब जब स्टेट्स ने, स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली ने इसको पास कर दिया, तो उसके बाद क्या होता है, ये पार्लियामेंट के पास जाता है और पार्लियामेंट को इसको सिंपल मेजोरिटी से एंडोर्स करना होता है, ठीक है, मतलब इसको पास करना होता है। अगर पार्लियामेंट इसको पास नहीं करता तो लेजिस्लेटिव काउंसिल ना बनाई जा सकती है ना अबॉलिश की जा, जा सकती है। ठीक है दोस्तों, अब हिस्ट्री हम देखते हैं। हिस्ट्री क्या है एलसी की। सबसे पहले 1919 में, 1990 में, मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ राइट हैंड साइड में, आप यहाँ देख सकते हैं, 1919 में सेंटर लेवल पे काउंसिल बनाई गई थी, लेजिस्लेटिव काउंसिल, ठीक है, मोंटेग चेम्सफोर्ड रिफॉर्म्स के तहत। उसके बाद 1935 में, आपने हिस्ट्री में शायद ये सारे पढ़ रखे होंगे, 1919 is a very landmark year, 1935, 35 is also a landmark year. इसमें क्या हुआ था कि इसी चीज़ को, एलसी को प्रोविजनल लेवल पे इन्होंने लागू कर दिया था, ठीक है, कि प्रोविंसेस में भी अब लेजिस्लेटिव काउंसिल बन सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अब मैं आपको क्वेश्चन का आंसर देने वाला हूं जो मैंने आपसे लेक्चर के स्टार्ट में पूछा था। 1935 में प्रोविजन तो आ गया था, लेकिन सबसे पहले 1937 में पहला लेजिस्लेटिव काउंसिल स्टैब्लिश हुआ था, वो भी किसका? बंगाल का। ठीक है, बंगाल का 1937 में पहला लेजिस्लेटिव काउंसिल फंक्शन करना शुरू हुआ था। ये रहा पहले क्वेश्चन का आंसर जो मैंने आपसे स्लाइड के स्टार्ट में पूछा था। अब हम ये देखते हैं कि इसके आर्ग्यूमेंट्स फेवर में क्या है, मतलब लेजिस्लेटिव काउंसिल क्यों बनना चाहिए। तो ये कहते हैं कि इसके तीन फायदे होते हैं, दो तीन फायदे हैं इसके। It acts as a check on the hasty legislation. मतलब क्या है कि अगर लेजिस्लेटिव असेंबली किसी चीज़ को जल्दबाजी में पास कर देती है तो एटलीस्ट काउंसिल उसको अगर रिवाइज करती है, देखती है, उस पर डेलिबरेट करती है, तो हो सकता है कि कोई गलत चीज़ होने से बच जाए, मतलब डबल चेकिंग आप कह सकते हैं। दूसरा क्या होता है इसका फायदा कि लेजिस्लेटिव काउंसिल में आपको पता होगा कि डिफरेंट सेक्टर्स, डिफरेंट सोसाइटीज से लोग आते हैं, रिप्रेजेंट करते हैं, टीचर्स भी होते हैं, एमएलएस भी होते हैं, ठीक है, और, और भी अलग-अलग तरीके के आर्ट्स एंड कल्चर से भी लोग होते हैं, ठीक है, तो अलग-अलग डाइवर्स फील्ड वाले लोग होते हैं, तो उनका ओपिनियन अगर एक साथ मिल जाए तो बहुत एनरिच्ड एक्ट्स बन सकते हैं, ठीक है। तो diverse voices is a good thing. कुछ लोग कहते हैं भाई ये ठीक नहीं है, काउंटर आर्ग्यूमेंट्स देते हैं इसके लिए। वो क्या बोलते हैं कि ये सब सिर्फ एक दिखावा है पेट्रोनेज देने के लिए। जैसे मान लीजिए मेरी, मेरी पार्टी है, ठीक है, और पावर में है, तो अगर मुझे किसी को एमएलए बनाना है तो मैं इजीली लेजिस्लेटिव काउंसिल के थ्रू बना सकता हूँ, लोगों की नज़र से बचा करके, ठीक है, क्योंकि इनडायरेक्ट इलेक्शन पे वर्क करता है लेजिस्लेटिव काउंसिल। यहाँ डायरेक्ट इलेक्शन नहीं होता, लोग यहाँ सेलेक्ट नहीं करते एमएलएज को, ठीक है?
दूसरा इसका डिसएडवांटेज क्या है जो बोला जा रहा है कि outlay to the public exchequer, हमारे पास वैसे ही पैसा कम है, हम इनको और पैसा दे दे के और एक्सचेकर का लॉस कर दें, तो ये भी एक बहुत बड़ा रीज़न है। थर्ड है कि ज़बरदस्ती लेजिस्लेटिव काउंसिल से हम क्यों डिले कराएँ। अगर कोई एक्ट बनाना है और बहुत जल्दी है उस एक्ट को बनाने की, या कोई इमरजेंसी सिचुएशन है, तो फालतू में हम लेजिस्लेटिव काउंसिल को एक पिक्चर में लेकर के डिलेज क्यों करें। ठीक है दोस्तों, तो ये सारी चीज़ें हैं। लेकिन फिर आर्ग्यूमेंट्स वाले फिर से जाग जाते हैं, वो बोलते हैं कि क्या है, वो बोलते हैं कि लेजिस्लेटिव काउंसिल का स्ट्रेंथ लेजिस्लेटिव असेंबली के मुकाबले सिर्फ वन थर्ड है, तो कभी भी लेजिस्लेटिव काउंसिल लेजिस्लेटिव असेंबली पे हावी हो ही नहीं सकता। ठीक है दोस्तों, और लेजिस्लेटिव असेंबली के पास ये भी पावर है कि वो ओवर रूल कर सकता है लेजिस्लेटिव काउंसिल को किसी भी एक्ट पे, तो लेजिस्लेटिव असेंबली के पास अनब्रिडल्ड पावर है। ठीक है दोस्तों, तो ये आर्ग्यूमेंट्स हो गए कुछ। अब देखते हैं स्टेटस ऑफ अदर स्टेट्स की, क्या स्टेटस है अदर स्टेट्स का जिन्होंने पास किया हुआ है ये बिल स्पेशल मेजोरिटी से। तो एक है असम, ठीक है, और एक है आपका, एक असम ले लेते हैं हम, एग्जाम्पल का, आ, काफ़ी है। असम ने इस एक्ट को पास कर दिया था स्पेशल मेजोरिटी से, लेकिन ये अभी भी Rajya Sabha में पेंडिंग है। ठीक है, इसका मतलब ये अभी भी यहाँ लेजिस्लेटिव काउंसिल नहीं बनाया गया है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पार्लियामेंट का पावर है। तो क्या ये आर्टिकल लास्ट में बोलता है कि क्या अब ये होने वाला है कि सेंटर और बंगाल में एक और रिफ्ट होने वाला है? ऐसे ही यहाँ बहुत सारे रिफ्ट चल रहे हैं सेंटर और बंगाल के बीच में, तो क्या ये एक नई कहानी बनने वाली है? ठीक है दोस्तों, तो हम आगे मूव करते हैं। ओके दोस्तों, ये दो आर्टिकल्स बहुत इंपॉर्टेंट थे, प्लीज इसको मिस मत करिएगा। अब जो आर्टिकल है वो है यूनेस्को साइट के बारे में, Prelims के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है और काफ़ी आपको इसमें याद करना होगा। मैं हमेशा कहता हूं कि आपको रटने की ज़रूरत नहीं है, डेटा की ज़रूरत नहीं है, लेकिन यहाँ पर मैं आपको बोलूँगा डेटा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो क्या है न्यूज़ कि छः इंडियन साइट्स को यूनेस्को की टेंटेटिव लिस्ट में जगह दी गई है। ठीक है, हम देखते हैं कौन-कौन सी ये साइट्स हैं, ये इंपॉर्टेंट है Prelims के point of view. Ganga Ghats in Varanasi, temples of Kanchipuram, Satpura tiger reserve in Madhya Pradesh. ठीक है दोस्तों, ये तीन इंपॉर्टेंट है। उसके बाद Maratha military architecture in Maharashtra, Higher Bengal megalithic site in Karnataka and Bhedaghat Lameta Ghat of Narmada valley in Madhya Pradesh. ये छह इंडियन साइट्स हैं जो कि अभी अभी टेंटेटिव लिस्ट में, tentative, please note the word tentative, final list में अभी नहीं आए हैं, सिर्फ टेंटेटिव लिस्ट में आए हैं, लेकिन आपको पता होना चाहिए। ठीक है, इसके अलावा जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है जो साइट्स ऑलरेडी इसकी फाइनल लिस्ट में है इंडिया की, वो हमें जाननी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो हम देखते हैं उन लिस्ट को।
कल्चरल में तीस हैं, ठीक है। इसमें क्या होता है, मैं आपको पहले बता देता हूँ कि यूनेस्को साइट तीन टाइप की होती है। पहला होता है कल्चरल, ठीक है दोस्तों, दूसरा होता है आपका नेचुरल और तीसरा होता है मिक्स। मिक्स का मतलब जो कल्चरल और नेचुरल दोनों ही होगा। तो कल्चरल की जल्दी से एक लिस्ट देख लेते हैं। Agra fort, Ajanta caves, year आपको याद रखने की जरूरत नहीं है, year is not so important, but sites are very important. Agra fort, Ajanta caves, archaeological site of Nalanda Mahavihara, Buddhist monuments, Champaner Pavagadh, Chhatrapati Shivaji Terminus, churches and convents of Goa, Elephanta caves, Ellora caves, Fatehpur Sikri, great living Chola temples, group of monuments at Hampi, group of monuments at Mahabalipuram, फिर group of monuments at Pattadakal, hill forts of Rajasthan, historic city of Ahmedabad, Humayun's tomb Delhi, Jaipur city Rajasthan, Khajuraho group of monuments, Mahabodhi temple complex at Bodh Gaya, mountain railways of India, Qutub Minar its monuments Delhi, Rani ki Vav at Patan Gujarat, Red Fort complex, rock shelters of Bhimbetka, Sun Temple Konark, Taj Mahal, architecture work of Le Corbusier and outstanding contribution to the modern movement, Jantar Mantar Jaipur, Victorian Gothic and Art Deco ensembles. ये सारी साइट्स आपको याद होनी चाहिए। नेचुरल साइट्स, अब नेचुरल साइट्स कितनी? सेवन है। ये भी आपको याद रखना है कि कल्चरल थर्टी है, नेचुरल सेवन है और मिक्स हमारे यहाँ वन है। टोटल हो गई थर्टी एट। ठीक है दोस्तों, Great Himalayan National Park conservation area, Kaziranga, Keoladeo National Park, Manas, Nanda Devi, Sundarbans and Western Ghats. ठीक है, तो ये सात आपकी नेचुरल साइट्स हो गई। उसके बाद आपका खांगचेनजोंगा नेशनल पार्क, ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि मिक्स है। ठीक है, ओके। एक और इंपॉर्टेंट आर्टिकल है जो कि फर्टिलाइजर के बारे में है। गवर्नमेंट ने सब्सिडी इंक्रीज कर दी है डैप पे। डैप क्या होता है? एक फर्टिलाइजर है, इंपॉर्टेंट फर्टिलाइजर है डैप। तो इसकी इनपुट कॉस्ट बढ़ गई थी क्योंकि ग्लोबल सिनेरियो हमको पता ही है कि कोविड नाइन्टीन की वजह से रॉ मटेरियल्स नहीं आ पा रहे इंडिया में, तो डैप का कॉस्ट बढ़ा दिया था कंपनीज ने, उसकी वजह से गवर्नमेंट ने सब्सिडी भी बढ़ा दी है। लेकिन ये इंपॉर्टेंट नहीं है। इंपॉर्टेंट क्या है, हमें जानना types of nutrients, name of the fertilizers, common fertilizers used in India and fertilizer subsidy policy in India. This is very important. तो आइए स्टार्ट करते हैं टाइप्स ऑफ न्यूट्रिएंट्स से। न्यूट्रिएंट्स दो टाइप के होते हैं, एक होता है मैक्रो न्यूट्रिएंट जिसको हम बोलते हैं प्राइमरी न्यूट्रिएंट, इसमें नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम मेन होते हैं, इसको बोलते हैं एनपीके। आपने वर्ड जो है न्यूज़पेपर में भी सुना होगा, एनपीके। उसके बाद कैल्शियम, मैग्नीशियम एंड सल्फर, ये इतने इंपॉर्टेंट नहीं होते, लेकिन NPK is very important. Secondary micronutrients में कौन कौन से होते हैं? Boron, chlorine, copper, iron, zinc etcetera. ठीक है, तो दोस्तों आपसे Prelims में ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि which of the following are macronutrients and which of the following are micronutrients.
आपको मैक्रो न्यूट्रिएंट्स अगर याद हैं तो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स जो बचेंगे वो होंगे ही होंगे। तो please remember macro nutrients, these are important. अब टाइप्स क्या क्या होते हैं? नाइट्रोजीनियस होते हैं, मतलब जिसमें नाइट्रोजन ज़्यादा होता है। एनपीके आप याद रखिए, एनपीके इज वेरी इंपॉर्टेंट। तो जिसमें भी नाइट्रोजन ज़्यादा होता है उसको बोलते हैं हम नाइट्रोजीनियस। जिसमें पोटेशियम ज़्यादा होता है हम उसको बोलते हैं पोटेशिक, और जिसमें फॉस्फेट ज़्यादा होता है उसको हम फॉस्फेटिक बोलते हैं। ठीक है, तो आप इसमें देख सकते हैं कि ये अलग अलग कंपाउंड्स हैं फॉस्फेट के ही, जैसे super phosphate, triple phosphate, potassium nitrate. ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन आपको ये चीज़ पता होनी चाहिए, नाइट्रोजीनियस, पोटेशिक एंड फॉस्फेटिक। एक एक एग्जाम्पल आपको याद होना चाहिए। Common fertilizers use in India, तो उसमें होता है डैप, एनपीके, मॉप और urea. Please remember these things. उसमें भी यूरिया और डैप सबसे इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है, सबसे ज़्यादा न्यूज़ में होते हैं और इसके बारे में हम डिस्कस भी करेंगे अभी। फर्टिलाइजर की सब्सिडी क्या है इंडिया में, ठीक है, तो ये दो टाइप की हैं इंडिया में। बड़ा एक अजीब सा डिस्टिंक्शन है कि दो टाइप की सब्सिडी यहाँ चलती है। पहला है एनपीएस, न्यू प्राइसिंग स्कीम, ये यूरिया पे अप्लाई होती है दोस्तों। और बाकी न्यूट्रिएंट बेस्ड सब्सिडी जो होती है वो यूरिया को छोड़ करके, यूरिया को हम एक्सक्लूड कर दें तो जितने भी फर्टिलाइजर हैं, ठीक है, ऑल फर्टिलाइजर्स पे अप्लाई होती है। ठीक है, मेनली इसमें पोटेशियम और आपका पोटेशियम और आपका फॉस्फोरस हो, पोटेशियम एंड फॉस्फोरस। ठीक है, नाइट्रोजन हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता, yes and no both are possible. ठीक है दोस्तों, तो मैं आपको बता देता हूँ new pricing scheme NPS for urea है क्या। यूरिया को गवर्नमेंट ने एक कंट्रोल कर रखा है, मतलब इसका जो एमआरपी है वो गवर्नमेंट कंट्रोल करती है, गवर्नमेंट डिसाइड करती है। ठीक है, गवर्नमेंट की कमेटी डिसाइड करती है एमआरपी, मतलब फ्री मार्केट को ये राइट नहीं है कि वो इसका प्राइस डिसाइड कर सके। ठीक है, और क्या करते हैं कि जैसे मान लीजिए कि कंपनी बोलती है कि भाई हमारा दस हज़ार रुपये लागत है, ठीक है, प्रोडक्शन कॉस्ट है, लेकिन एमआरपी गवर्नमेंट ने एट थाउजेंड ही रख रखा है कि नहीं भाई आप इससे ज़्यादा नहीं बेचेंगे। तो ये जो टू थाउजेंड का नुकसान है कंपनी को, वो कौन भरता है? वो गवर्नमेंट भरती है। इसलिए हम इसको बोलते हैं यूरिया सब्सिडी। ठीक है, अब आप देखिए दूसरी तरफ से nutrient based subsidy. Nutrient based subsidy जो होती है, इसमें एक चीज़ और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो एट थाउजेंड है और ये टेन थाउजेंड, एट थाउजेंड तो गवर्नमेंट डिसाइड करता ही है, टेन थाउजेंड भी गवर्नमेंट डिसाइड करता है। ठीक है, तो इसका मतलब मार्केट को किसी भी तरीके से चैन नहीं है, ठीक है, उसको किसी भी तरीके का कंट्रोल नहीं दिया गया है, पूरा पूरा गवर्नमेंट ने अपना कंट्रोल रख रखा है। एनबीएस में क्या होता है, नेशनल न्यूट्रिएंट बेस्ड सब्सिडी में इन्होंने क्या किया, अब पहले मैं आपको बता देता हूँ कि एनपीएस से क्या नुकसान हुआ। एनपीएस से नुकसान ये हुआ कि यूरिया सस्ता हो गया, यूरिया क्योंकि सस्ता हो गया तो लोगों ने, मतलब फार्मर्स ने क्या किया कि यूरिया डालना शुरू कर दिया खेतों में और बाकी पोटेशियम और फास्फोरस को इग्नोर कर दिया, क्योंकि इस पर तो सब्सिडी मिल नहीं रही है, ठीक है, ये तो मार्केट प्राइस पे बिक रहा है। तो हुआ क्या कि फील्ड्स में इम्बैलेंस हो गया। इम्बैलेंस की वजह से धीरे धीरे लैंड डिग्रेड होती गई, लैंड डिग्रेडेशन होने लगा। तो उसके बाद ये पॉलिसी आई कि नहीं भाई, हमको कुछ और पोटेशियम और फास्फोरस पे भी हमें इनको प्रोवाइड करना चाहिए सब। उसके लिए आया न्यूट्री न्यूट्रिएंट बेस्ड सब्सिडी। लेकिन न्यूट्री पहले हम समझ लेते हैं न्यूट्रिएंट बेस्ड सब्सिडी है क्या। इसमें यूरिया नहीं होता, ठीक है। दूसरा इसमें क्या है कि इसमें गवर्नमेंट एमआरपी डिसाइड नहीं करती, एमआरपी डिसाइड नहीं करती, सिर्फ सब्सिडी डिसाइड करती है। तो मान लीजिए एक साल में गवर्नमेंट ने कहा कि हम डेढ़ हज़ार रुपये सब्सिडी देंगे, ठीक है, मान लीजिए एक एग्जाम्पल। एमआरपी अभी प्रेजेंट में है से, आ, से फोर थाउजेंड, ठीक है, तो फार्मर्स को कितने का पड़ा ये? ढाई हज़ार रुपये का, ठीक है। लेकिन मान लीजिए छः महीने के बाद ये एमआरपी टेन थाउजेंड हो गया, ठीक है। अब फार्मर्स को ये कितने का पड़ा? ये एट थाउजेंड फाइव हंड्रेड का, ठीक है। तो इसका मतलब गवर्नमेंट का यहाँ पर कंट्रोल बहुत कम है, काफ़ी कुछ कंट्रोल है मार्केट का, गवर्नमेंट सिर्फ एक थोड़ा सा सपोर्ट दे दे रही है। तो अभी भी ये जो इम्बैलेंस है न्यूट्रिएंट्स का वो बना हुआ है खेतों में, ठीक है, इसलिए इसको काफ़ी क्रिटिसाइज किया जाता है एनबीएस को। लेकिन बात अभी चल रही है कि मे भी हो सकता है यूरिया को इसमें इंक्लूड कर लिया जाए, ठीक है दोस्तों। आगे चलते हैं, टेम्पल रो कंटेंट, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आज का लास्ट टॉपिक है, क्योंकि स्मॉल न्यूज़ तो मैंने शुरू में ही आपको कंटेंट में डिस्कस कर लिया था। अगर आपने नहीं सुना तो आप वीडियो में पीछे जाकर के उसे सुन सकते हैं। न्यूज़ क्या है? न्यूज़ ये है कि गवर्नमेंट ने अभी ये डिसाइड किया है कि तमिलनाडु गवर्नमेंट ने कि वो जितने भी टेम्पल्स हैं उनका, उनको डिजिटाइज करेगा, उनके प्रॉपर्टी के रिकॉर्ड्स को, और जीआईएस के थ्रू उनको ट्रैक करेगा, ठीक है। इसका मतलब ये है कि कोई इलीगल एसेट या अनडिक्लेयर्ड एसेट किसी टेम्पल के पास ना हो, ठीक है। तो ये करप्शन से बचाने के लिए है टेम्पल्स को बेसिकली। अब कुछ लोग जो हैं, जो वेस्टेड इंटरेस्ट है जिनका, वो बोलते हैं, या मे भी हो सकता है जेन्युइन इंटरेस्ट हो, वो बोलते हैं कि भाई temples are are individual entity and they are free from government under article 26। Article 26 क्या बोलता है कि everybody, every religious denomination has the right to establish the temples और other things to practice their belief, ठीक है दोस्तों। तो आर्टिकल 26 एक फ्रीडम देता है, भाई आप अपना टेम्पल स्टैब्लिश करिए, मंदिर स्टैब्लिश, जो करना है करिए, ठीक है। 25 क्या बोलता है आर्टिकल, पहले हम देख लेते हैं। 25 बोलता है every person has the right to practice his religion, ठीक है। तो ये जहां इंस्टीट्यूशन के बारे में बोलता है आर्टिकल 26, ये पर्सनल लेवल पे बोलता है 25, ठीक है। ये डिफरेंस है, बाकी दोनों सेम है। अब गवर्नमेंट क्या बोलती है? गवर्नमेंट हमेशा एक चीज़ बोलती है, एक कॉन्स्टिट्यूशन में है आर्टिकल 25, मैं अभी आपको दिखा देता हूँ। आर्टिकल 25(1 वो बोलता है कि आर्टिकल 25 ठीक है, it's good, we believe in article 25, but then article 25(1 make this right subject to public order, morality and health. मतलब क्या कहता है कि ठीक है, आप अपना रिलीजियस डिनोमिनेशन पूरा करिए, जो आपको अच्छा लगता है वैसे करिए, लेकिन अगर कहीं पब्लिक ऑर्डर, अ, डिस्टर्ब हो रहा होगा या पब्लिक की मोरालिटी या हेल्थ पे कोई बात आ रही होगी तो we are there to interfere. हमें कॉन्स्टिट्यूशन ने बिल्कुल राइट दिया है कि हम आपके मैटर्स में इंटरफेयर कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो इसी 25(1 आर्टिकल को लेकर के गवर्नमेंट बोलती है कि we can interfere in secular matters. Please note this word, secular matters, not religious matters. We are nowhere for the religious matters कि आप कैसे पूजा करते हैं, किस तरह से करते हैं, कौन से मन, अ, कौन से भगवान को आप पूजते हैं, ठीक है, अ, किस तरह का प्रोसीजर है आपका, we don't care, but for secular matters we care. क्यों? क्योंकि क्या होता है, कई टेम्पल्स में आपको पता होगा कि जैसे शबरीमाला टेम्पल का एक एग्जाम्पल है, बहुत फेमस एग्जाम्पल है। शबरीमाला टेम्पल में वुमेन को अलाउड नहीं था, ठीक है, लेकिन गवर्नमेंट क्या, अ, गवर्नमेंट ने खैर फेवर नहीं किया, लेकिन ये कहते हैं कि वुमेन को भाई क्यों नहीं अलाउड है, it is against right to equality, ठीक है। तो वहाँ पर भी आर्टिकल 25(1 को कोट किया जा रहा कि फॉर सेक्युलर मैटर्स, मतलब ये राइट टू इक्वालिटी की बात है, क्या वुमेन को वहाँ जाने के अलाउड नहीं है, ठीक है। तो under this falls under secular matter, इसलिए गवर्नमेंट जो है टेम्पल के एडमिनिस्ट्रेशन को कुछ हद तक कंट्रोल कर सकती है इस तरह की चीज़ों में कि वुमेन्स को अलाउ कर सकती है, ठीक है। तो ये इसमें बात थी। अब इसी के अंतर्गत आर्टिकल 25, अ, 1 के अंतर्गत आप देखिए इसमें 25(2 जो है सेक्युलर वर्ड मेंशन करता है, 25(2, ठीक है, 25(1 और 25(2 is incidental to each other. उसके बाद क्या हो रहा है कि इस आर्टिकल 25(1 को एक, अ, आर्ग्यूमेंट बना करके गवर्नमेंट ने 1925 में Madras religious and charitable endowment act pass किया था, ठीक है। इसी तरीके से जो इस आर्टिकल में हम डिस्कस कर रहे हैं हिंदू एक्ट, उसको भी twenty one one, 25(1 के अंतर्गत ही पास किया गया था, ठीक है दोस्तों। तो आई होप सो कि ये चीज़ आपको क्लियर होगी। अब हम आ जाते हैं क्वेश्चन पे, जो जिसका आंसर मैंने आपको वीडियो के बीच में भी दे दिया था, लेकिन फिर से दे रहा हूँ कि पहली लेजिस्लेटिव काउंसिल, मतलब लेजिस्लेटिव काउंसिल 1935 में प्रोविजन बन गया था, लेकिन 1937 में पहली बार कोई लेजिस्लेटिव काउंसिल फंक्शन करना शुरू हुई थी, वो ये है जो आपके राइट साइड में है, लेजिस्लेटिव काउंसिल ऑफ बंगाल, ठीक है। आंसर इज बंगाल। शायद आपने फोटो देख करके थोड़ा सा अंदाजा लगा भी लिया होगा, लेकिन इट्स फाइनली बंगाल, ठीक है दोस्तों। And thank you so much for listening to me patiently.